नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि मकर राशि वालों का 21, 22, 23, 24, 25, 26 और 27 अगस्त का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले 7 दिनों में आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन, क्या क्या बदलाव होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले 7 दिनों का उपाय है, जिस उपाय को अगर आप आजमाते हैं तो आने वाले 7 दिनों के दौरान आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनें। मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य रहेगा, लेकिन सामान्य रहने के बावजूद आपके स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। आने वाले समय के दौरान आपका कॉन्फिडेंस लेवल यानी कि आपका आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। आने वाले दिनों के दौरान आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा रहेगा और इस वजह से आपके स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आप में से जिन लोगों ने आने वाले समय से पहले यानी कि अपने पास्ट में कुछ धन संपत्ति का निवेश किया था, तो आने वाले समय के दौरान पहले किए गए निवेश के वजह से आपको पैसों का फायदा बहुत ज़्यादा होगा। वैसे अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से थोड़ा सा नीचे है। आने वाले समय के दौरान अगर अपने घर परिवार में आप कोई परिवर्तन, कोई बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले आपको अपने घर वालों से वार्तालाप करना होगा और जब आपके घर के सभी लोग आपसे सहमत तो उनके सहमति के बाद ही आप कोई परिवर्तन, कोई बदलाव करें, अन्यथा आने वाले समय के दौरान आपके घर परिवार के मामलों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद है आपका प्रेम संबंध है। तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। आने वाले दिनों के दौरान अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हैं तो मुलाकात के बाद आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक और बेहतर होगा। इसके बाद है आपका कामकाज। तो कामकाज के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से थोड़ा सा नीचे है। आने वाले दिनों के दौरान अपने कामकाज में, अपने कार्य क्षेत्र में आप कोई परिवर्तन, कोई बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने से पहले आपको अपने सहकर्मी, अपने कर्मचारियों से वार्तालाप करना होगा और उनसे वार्तालाप करने के बाद ही आप कोई परिवर्तन करें, अन्यथा आने वाले समय के दौरान आपके कामकाज में, आपके कार्य क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा और आपके सहकर्मी, आपके कर्मचारी आपके कामकाज में आपकी सहायता नहीं करेंगे, इस बात को आप याद रखें। इसके बाद है आपका दाम्पत्य जीवन। दोस्तों, आने वाले दिनों के दौरान आपके जीवन साथी से आपको कोई तोहफा मिलेगा, कोई गिफ्ट मिलेगा और उस गिफ्ट के वजह से आपके जीवन साथी के साथ आपका संबंध बहुत ही ज़्यादा मधुर और मजबूत होगा। आने वाले समय के दौरान अपने दाम्पत्य जीवन में किसी भी बाहरी इंसान को आप इंटरफेयर बिल्कुल भी न करने दें, अन्यथा आने वाले समय के दौरान आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दिनों के दौरान किस उपाय को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। तो उपाय बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आने वाले दिनों के दौरान आप अपने पॉकेट में या अपने साथ में हमेशा तांबे का एक सिक्का रखें। अगर आप ऐसा करते हैं, इस उपाय को अगर आप आजमाते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें और साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।